जय माता की सभी भक्तों को, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि सभी जो हैं सुरक्षित ही हैं और माँ जगत जननी माँ अम्बे की कृपा सदैव आपके ऊपर हमेशा बनी रहे, यही दिल से कामना। तो आप सभी के प्यार से और माँ के आशीर्वाद से फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हैं। और आज की जो हमारी वीडियो है, जैसे कि सभी को पता है कि सावन आने वाला है, सावन के महीने में हमें क्या ऐसा उपाय करना चाहिए जिससे हमारी शादी जल्दी हो जाए। जिन भी लड़के लड़कियों की शादी नहीं हो पा रही है, बच्चों की शादियां, बहुत सारे पेरेंट्स जो है, माता-पिता ऐसे होते हैं जो इस विषय में बहुत ज़्यादा टेंशन में होते हैं कि हमारे बच्चे को रिश्ता तो आता है बट रिश्ता जो है हमारा पूर्ण नहीं हो पाता है या रिश्ता जो है हमारा स्वीकार नहीं होता है या फिर लड़की वाले लड़के वाले जवाब दे जाते हैं। क्या ऐसा कारण है और जो है आपको कौन सा ऐसा उपाय शंकर भगवान का करना चाहिए जिससे जो है आपके बच्चे का भी विवाह हो जाए और जो भी लड़के लड़की अपना मन चाहा वर पाना चाहते हैं उनकी भी मनोकामना पूर्ण हो जाए। मेरे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और माँ के इस प्यारे चैनल को भी जरूर Subscribe करें ताकि आप तक जो है हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही पहुंच जाए और आपको पता चल चल जाए कि आपके लिए कौन सी वीडियो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो ये वीडियो जो है उन लोगों के लिए है जो लोग चाहते हैं कि हमारी शादी हो जाए, हम मनवांछित वर पाना चाहते हैं और जो है सावन का महीना सबसे ज़्यादा उत्तम, सबसे ज़्यादा सर्वश्रेष्ठ और सबसे ज़्यादा शुभ होता है उन बच्चों के लिए, उन जातकों के लिए जो लोग जो है शादी करना चाहते हैं या फिर उनकी शादियों में रुकावटें आती है, तो उनको इस महीने में ज़रूर शंकर भगवान की पूजा करनी चाहिए और छोटे-छोटे उपाय, छोटे-छोटे टोटके शंकर भगवान पे जाकर चढ़ाने चाहिए, करने चाहिए। आज मैं आपके लिए एक ऐसा टोटका लेके आई हूँ जिसको करने से आपकी शादी में आने वाली रुकावटें सब पूर्ण हो जाएगी और जो भी आपकी मनोकामना है या मनवांछित वर पाना चाहते हैं वो भी आपको प्राप्त होगा। आपने क्या करना है, जैसे कि सावन का सोमवार जिस दिन होगा उस दिन से आपने शुरू करना है और जो है हर सोमवार या तो 21 दिन का संकल्प ले लीजिए या फिर सोमवार की सोमवार का आप दिन निश्चित कर लीजिए। आपने क्या करना है, आपने 5 आटे के दीपक लगा के आने हैं, 5 आटे के दीपक बनाने हैं और जो है एक आपने नाग नागिन का जोड़ा जो होता है, जैसे कि आपको मार्केट में पूजा स्टोर वालों से मिल जाता है, नाग नागिन का जोड़ा आपने तांबे का लेके आना है और उसको आपने भगवान शंकर को अर्पित करना है, मतलब चढ़ाना है वहाँ पे मंदिर में। और उससे आपने जो है यही मनोकामना उनसे करनी, जब आपका ये उपाय पूर्ण हो जाए, लास्ट दिन हो, उस दिन आप कर सकते हो या फिर shivratri वाले दिन भी आप ये उपाय कर सकते हो। आपने जो है अपने सिर के ऊपर से वार कर 7 बार या 21 बार वारिए और उनको शंकर भगवान के जो शिवलिंग होता है उसके ऊपर चढ़ा दीजिए।
आपने यही मनोकामना, जो भी आपकी मनोकामना, जैसे कि मनवांछित वर पाना चाहते हो या फिर आपकी शादी के अंदर जो रुकावटें आ रही है उसको रोकना चाहते हो, या फिर आपकी कुंडली में शादी का योग नहीं बन पा रहा है, आपकी शादी जो है हर समय डिले होती जा रही है, आपकी शादी का रुकावटें बहुत ज़्यादा आती हैं, माता पिता अगर माँ है तो वो भी कर सकती है ये उपाय, ज़रूरी नहीं है कि बच्चे को ही करना पड़ेगा। अगर बच्चा करे जिसकी शादी में रुकावट आ रही है तो ज़्यादा उचित रहेगा, ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। अगर नहीं कर पाता है, जैसे कि कहीं जॉब वाला है या कोई मतलब कारण से नहीं हो पाती है, तो माता भी उनकी कर सकती है। शंकर भगवान को पंचामृत का स्नान करवाना है आपने, हर रोज़ करना है और जो है यही मनोकामना आपने करनी है कि हमारी मनोकामना पूर्ण हो जाए। और एक बात आपने ख़ास तौर पर ध्यान रखनी है, एक तो आपने शंकर भगवान की आरती वहाँ पे ज़रूर करके आनी है, साथ में आपने ओम नमः शिवाय पंचाक्षर मंत्र का जाप डेली करना है। ये चीज़ बहुत ज़्यादा मायने रखती है। पंचाक्षर मंत्र के अंदर बहुत ज़्यादा शक्ति है। इस मंत्र का जो जातक कंटिन्यू प्रयास मतलब जाप करते हैं या अपने मन में धारण करते हैं और सच्चे भाव से जो है पूजा अर्चना शंकर भगवान की करते हैं, उनकी सभी की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं और जो भी काम उनके रुके हुए होते हैं वो भी सिद्ध होते हैं और भगवान शंकर और माँ गौरी का आशीर्वाद उनके ऊपर सदैव बना रहता है। और जो आपको मैंने उपाय बताया, ये उपाय आप कीजिए shivratri पर और आने वाली अगली shivratri तक आपकी शादी पूर्ण जरूर माँ गौरी और भगवान शंकर की कृपा से पूर्ण होगी। यही कामना के साथ चलिए, जय माता की।